हेलो फ्रेंड्स, मैं Sanjay Kumar E S P channel में आप सभी का स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे दोस्तों, आज मैं आप लोगों को मध्यकालीन भारतीय इतिहासकार अलबरूनी के बारे में डिटेल से बताऊंगा कि अलबरूनी कौन था, किसका दरबारी था, वह भारत किसके साथ आया था, भारत देश में अलबरूनी ने कौन-कौन सी जानकारी इकट्ठा की, अलबरूनी की ग्रंथ कौन सी है आदि का डिटेल से अध्ययन करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना एक मिनट समय गवाए अपने लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। अलबरूनी अलबरूनी सन नौ सौ अंठानवे से एक हज़ार तीस ईस्वी। इसका पूरा नाम था Abu Rayhan Muhammad bin Ahmad al Biruni. Abu Rayhan Muhammad bin Ahmad al Biruni. इसका जन्म सन नौ सौ तिहत्तर ईस्वी में हुआ था। इसका जन्म स्थान था खीवा, मध्य एशिया में यह पड़ता है खीवा। उस समय यह ख्वारिज्म कहलाता था, जो आज उज्बेकिस्तान देश में स्थित एक प्रांत हुआ करता था। अलबरूनी का बचपन का नाम अबू रेहान था। क्या नाम था? अबू रेहान। अलबरूनी गजनी के शासक महमूद गजनवी का दरबारी विद्वान था। महमूद गजनवी के भारत विजय से पूर्व वह एक विद्वान तथा राजनयिक के रूप में खीवा वंश के अंतिम शासक ख्वारिज्म शाह की सेवा में था। कौन? अलबरूनी। सन एक हज़ार सत्रह ईस्वी में जब महमूद गजनवी ने ख्वारिज्म शाह पर आक्रमण कर विजय पाई तो उसी समय उसने अलबरूनी को प्राप्त किया था। एक हज़ार अठारह से उन्नीस ईस्वी में अलबरूनी महमूद गजनवी के साथ भारत आया। जब गजनवी ने भारत पर आक्रमण किया तो अलबरूनी भी उसके साथ आया। भारत को लूटने के बाद गजनवी गजनवी अपनी सेना के साथ गजनी लौट गया, किंतु अलबरूनी कई वर्षों तक भारत में ही रुका रहा। अलबरूनी कई दिनों तक देश के विभिन्न भागों का भ्रमण करता रहा तथा हिंदुओं की भाषा, धर्म व दर्शन का अध्ययन किया। अलबरूनी ने काशी, जो आज वाराणसी कहलाती है, काशी के ब्राह्मणों से संस्कृत सीखी थी। यद्यपि वह भारतीय शिक्षा के केंद्रों जैसे कश्मीर, कन्नौज और बनारस कभी नहीं गया था, फिर भी वह संस्कृत भाषा को अच्छी तरीके से सीख लिया था।
अलबरूनी एकमात्र इतिहासकार ही नहीं था, बल्कि उसके ज्ञान एवं रुचियों की ख्याति अन्य क्षेत्रों जैसे खगोल विज्ञान, भूगोल, तर्कशास्त्र, औषधि विज्ञान, गणित, दर्शन, धर्म और धर्मशास्त्र तक भी थी। अलबरूनी का मुख्य उद्देश्य अलबरूनी का मुख्य उद्देश्य भारत के धर्मों और साहित्य तथा विज्ञान की परंपराओं के विषय में जानकारी प्राप्त करना था। अलबरूनी ने हिंदुस्तान की सभ्यता और संस्कृति का संवेदनशील अध्ययन अरबी भाषा में लिखित अपनी पुस्तक किताबुल हिंद या तहकीक हिंद में किया है। रजनीकांत शर्मा ने इसका हिंदी में अनुवाद किया। अलबरूनी ने भारतीयों की विशेषकर पवित्र स्थानों पर तालाबों तथा जल संग्रहण कार्यों के निर्माण में उच्च कोटि की प्रवीणता की प्रशंसा की है। अलबरूनी लिखता है कि हिंदुओं को यह दृढ़ विश्वास है कि उनके जैसा कोई नहीं, कोई शासक नहीं, कोई ज्ञान नहीं। उसके अनुसार उनकी नकारात्मक सोच ही उनके पतन के कारण बनी। कितनी बड़ी बात अलबरूनी उस समय सोच लिया था कि हिंदुओं को यह दृढ़ विश्वास है कि उनके जैसा कोई नहीं, कोई शासक नहीं, कोई ज्ञान नहीं, इसीलिए उनका पतन होने लगा। वह भारतीय मंदिर स्थापत्य की आलोचना भी करता है, क्योंकि भारतीय मंदिर धन के केंद्र बन गए थे, इसलिए विदेशी आक्रमणों के निशाना बनते थे। अलबरूनी लिखता है कि जाति व्यवस्था इतनी कठोर हो चुकी थी कि दो ब्राह्मण भोजन करने बैठते थे तो बीच में सफ़ेद कपड़े का टुकड़ा रख लेते थे। जाति व्यवस्था इतनी कठोर हो चुकी थी उस समय, अलबरूनी के समय। उसने शूद्र की सबसे बड़ी सूची प्रस्तुत की। उसने आठ प्रकार के अस्पृश्य का भी उल्लेख किया है, फॉर एग्जाम्पल मोची, मछुआरे, शिकारी, टोकरी बनाने वाले आदि। अलबरूनी ने स्त्रियों की गिरती दशा का भी उल्लेख किया है। उसके अनुसार विधवाओं का मुंडन कर दिया जाता था। मुंडन मतलब कि सिर से बाल मुड़वा दिया जाता था। इस प्रकार अलबरूनी भारत के राजनीतिक दशा को छोड़कर सामाजिक, धार्मिक व आर्थिक आदि दशाओं का विस्तार से वर्णन किया है।
अलबरूनी भारतीय परिस्थितियों एवं संस्कृतियों को जानने के लिए ब्रह्मगुप्त के ब्रह्म सिद्धांत, वराहमिहिर के बृहत संहिता, कपिल के सांख्य तथा पतंजलि के योग आदि रचनाओं का उल्लेख किया है तथा जगह जगह भगवत गीता, विष्णु पुराण व वायु पुराण को उद्धृत भी किया है। पुराणों को पुराणों का अध्ययन करने वाला अलबरूनी प्रथम मुसलमान था। क्या था? पुराणों का अध्ययन करने वाला अलबरूनी प्रथम मुसलमान था। अलबरूनी ने महमूद गजनवी के जीवन पर आधारित तारीख ए यामिनी की रचना भी की थी। सचायु महोदय ने Al Biruni India an account of religion नाम से अंग्रेजी में तहकीक ए हिंद बुक को अनुदित किया है। आशा करता हूँ कि आप लोगों को अलबरूनी के बारे में आज बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। आज हम इस लेक्चर से रिलेटेड क्वेश्चन भी लेकर आए हैं जो इस प्रकार हैं, और इन क्वेश्चन का जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में अवश्य दीजिएगा। पहला क्वेश्चन है, तहकीक ए हिंद किसकी रचना है? तहकीक ए हिंद किसकी रचना है? दूसरा क्वेश्चन है, अलबरूनी किसका दरबारी था? तीसरा क्वेश्चन है, अलबरूनी भारत क्यों आया था, उसका उद्देश्य क्या था? चौथा क्वेश्चन, पुराणों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुसलमान कौन था? पांचवा क्वेश्चन, अलबरूनी ने किस वर्ग की सबसे बड़ी सूची प्रस्तुत की थी? आप लोग इसका जवाब कमेंट बॉक्स में अवश्य करें। आइए अब बात कर लेते हैं कि अलबरूनी जिसका जन्म खीवा, जो उस समय ख्वारिज्म कहलाता था, वह आज का देश उज्बेकिस्तान में उस समय स्थित हुआ करता था। तो उज्बेकिस्तान की लोकेशन क्या है, हम मैप में देखते हैं। ये रहा अपना प्यारा देश भारत, इसके ऊपर पाकिस्तान और इससे ऊपर अफगानिस्तान। तो इससे थोड़ा जस्ट ऊपर उज्बेकिस्तान आ रहा है, जिसकी राजधानी ताशकंद है, जहां पर प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री की मृत्यु भी हुई थी। उज्बेकिस्तान की राजधानी ताशकंद है और इससे उज्बेकिस्तान से जुड़ा एक अरल सागर है और उज्बेकिस्तान से कैस्पियन सागर नहीं जुड़ता है, यह भी ध्यान रखिएगा।
आज के वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। नेक्स्ट डे हम अमीर खुसरो के बारे में डिटेल से अध्ययन करेंगे। आशा करता हूं कि आप सभी को आज का वीडियो अवश्य पसंद आया होगा। तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट अवश्य करें कि आपको आज की वीडियो कैसी लगी। दोस्तों, यदि आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, आप वहां से जुड़कर पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। और दोस्तों, मध्यकालीन भारतीय इतिहास के संपूर्ण पाठ्यक्रम पर हमने चर्चा भी की है। सबसे पहले आप उस वीडियो को देखें ताकि आपको पता चल सके मध्यकालीन भारतीय इतिहास पढ़ाने की मेरी स्ट्रेटजी क्या है। आज के प्रश्न का उत्तर आप लोग कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें, जिससे आपका रिवीजन भी होगा और सफलता और एग्जाम में सफलता भी मिलेगी। मेरे वीडियो को देखने के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. नमस्कार।